चलिए शुरू करते हैं दिगंत पाठ भाग संख्या दो पाठ संख्या दो भाग संख्या दो दिगंत भाग दो पाठ संख्या चार का बेखंड मतलब कविता वाला भाग और आज जिस टॉपिक पर हम लोग चर्चा करेंगे उसका नाम है छपपए नाम क्या है छपपए मन में होगा यह छपपए क्या है छपपए कहते किसे हैं तो आपके सब्दों में कहा जाए तो वह कविता या वह दोहा या वह चंद जिसमें छोगों लाइन हो छोग वाक्यों वाले पद को चपए करें चपए क्या है तो जिस पद में कितने वाक्यों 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 उस पद को हम और शपए की रचना नावादास नावादास के दौरा किया गया है मैंने कल कहा नावादास मित्रथे गोस्वामे तुलसी दास के या नावादास शमकालीन थे गोस्वामे तुलसी दास के दून वात हो सकता है मितर थे तो समकालीन होगे तो छपपए किसने लिखा नाभादास ने लिखा किसने लिखा नाभादास ने लिखा और छपपए का मतलब क्या होता है तो छपपए का मतलब होता है कि वह चंद वह पत जिसमें कितने वाक्य हो चार वाक्य हो चौन लाइन हो आपके सब्दों में नहीं उसे हम क्या करते हैं चंपय को लिखा किसने नाभादास ने लिखा नाभादास ने लिखा और चंपय को किस तुस्तक से लिया गया इसका स्रोत क्या है तो चंपय को भक्त माल मने भक्त की माला जितने भी संत कवी हुए हैं जितने भी भक्त कवी हुए हैं उन भक्त कवीयों के बारे में नाभादास ने किताब लिख दिया उसी किताब का नाम कहा है भक्तमाल लगभाग यह जो भक्तमाल उस तक है जिसको छप्पाय चंद में लिखा गया है और इसमें भक्तमाल में 200 भक्तों का चरित रखा गया है इसमें चित्रन है वरनर है और भक्तमाल में 300 सुलह वह चप्पाय है कितने चित्रन है और भक्तमाल कि रचना किस ने किया है और आज जिस प्पाय को हम लोग बढ़ेंगे वह चिताब से लिया गया है और आजड़ो चंपाय हम लोग पढ़ने बाले है एक चंपए में किसके बारे में बर्णन है कवीर दास के बारे में आदूसरा किसके बारे में सूर दास के बारे में बर्णन है कुछ देगा और पूझेगा क्या किस ने लिखा किस पुस्तक से लिया गया कि अब अवसर पाई मेरी ये सुधी भाईवी कचू करुन कथा चलाई बिने पत्रिका से लिया गया है लिखे किसना है आपको लाइन याद रखना पड़ेगा नहीं तो पांच को परसना आपसे ना बनेगा गरांडी है तो हमने कहा कि दू भाक्तमाल है इसमें तीन सो सुला चापए है और भाक्तमाल में दूसो भाक्तों के तैस्टन का बढ़नन है और भाक्तमाल को चापए स्वैली में यह चापए चंद में लिखा गया है तो चापए जिसकी रचना नाभादास ने किया और चापए को किस बुश्टक्ष लिया गया है वक्तमाल से और वक्तमाल को किस न लिखा नाभादास न लिखा तो चपपए को परने से पहले हम नाभादास के बारे में जान ले कि नाभादास थे कौन तो नाभादास के बारे में कहा जाता है कि नाभादास जिनका जनम 1570 इसीपी में दक्षिन भारत में हुआ था जाती है पिताजी के मरद्यू के बाद इनके सामने जीविका की समस्दा उत बन हो जाती है तो यह अपने माता जी के साथ वहां से क्या होते हैं पलाइन कर जाते हैं और कहां जाते हैं जैपुर वहां पर आके फिताजी के मरने के बाद तक्षिन भारत को क्या करने है जोर देते हैं और जोरकर उत्र भारत में राज अस्ताने के राज है और राज अस्ताना राज क्या जैपुर वहां पर आके खेतरी के राजा के राजाते हैं या आगे पढ़े में तो मिला होगा खेतरी जो शिंदु खाटि शब्टा के काल में तांबा के लिए परसिद उठा खेतरी के राजाते हैं कि अगुश्व जाती है है आप अगी तुम खुद नहीं रहे हैं आप कालिधा साब नहीं बने वाले है कि काली मता अचानक राथ में रफ्षन देगी बेटा तु जो लिखेगा किताब चुलो याद हो जएगा आई संथ आप लोग मैं देन नहीं है क्या कुछ style एले नहीं देखाएगा जिसे अलोए जो को प्रें सबलu नहीं होगा हाग है कुछ लोग को का तर्फ प्रते जिक्छार दे सब्टाइक हा जा रहे हैं निरल sudah तो जुल्ला साइस्वी में इनके क्या होती है बिड़ती हो जाती है शिक्छा पराप इस वाध्याय के दौरा किसी टीचर के यहां जाकर नहीं पढ़ेते हैं राप दोफा के साली आपके पिता ने आपको टीचर बोज दिया लेकिन फिर भी आप पीचर के सानिते में भी राक भीड़ते हैं और युवा वस्ता पे happiest करतें कि सौर्णी के माता जी किолो के अध्याटें सब्सक्राइण क्या करते हैं चैसानीति क्ड adesso दूंख करता है यो जए धरशने कंए फॉर्पुर्ण रजय ichi लोग दर्शन घुमने में इनको लोगों से मिलने जुलने में इनको बरा मन लगता था और भगवत बक्ति भगवान की वप्ति करने में दोली का प्लोगों से मिलना जुलना और इस वर की वप्ति करने इनको विश्यस में ता दिक्षा गुरू शुक्षा नहीं धर्मका ज्या रूप से बढ़न्दावन में निवास करते थे राध्यदेव राममार्गी विचारधारा के शट्थ थे शमुन भी चारधारा के सद्थ इश्वर को मांते थे मुर्थी बनाकर पूजा करते थे इनके राध्यदेव कौन थे राम और इनके समकालीन कवी कौन थे गोस्वामि तुलसी दास इनके समकालीन कवी थे और इनके प्रमुक रजना है भक्तमाल अश्टियाम और यह अवधी भासा के कवी तो किसे भासा के अगर आपसे प्रश्न करें नाभादास का परच्चे दें आप लिखेंगे नाभादास नहीं जो आधुनिक काल में अवधी भासा के एक महान फक्त कवी या संथ कवी थे लिखा जा सकता है नाभादास हिंदी शाहित के आदोने के काल के एक महान संथ कवी थे या फक्त कवी थे जिनका जन्म 157 में दक्चिन भारत में हुआ था और मृतियू सुला से इस्वी मुही थे प्रवास कर गए रहा गए स्वाथाय के दौरा इन्होंने सिक्षा को प्राप्त किया था लोकजर्शन और भगबत बक्ती में इनकी विशे सुरुची थी इनकी जिक्षा गुरु का नाम पर स्वामी अग्रदास इन्होंने अस्थाई रुप से ब्रिंदामन में निवास कि जा था ए भगवान स्री राम की उपासना करते थे मत्ब राम भक्त थे और गोस्वामी तुल सिदाजिन के मित्र या समकालीन कवी थे इनकी प्रवुकर रचना भक्तमाल और अर्टियाम है दोरी किताब लिखा ये जो भक्तमाल किताब है छपपय चंद में लिखा गया है जिसमें 366 है और 200 भक्त कवियों के चड़ितर का चिक्रन है उनके बिसिताओं का जिक्र है और जो अर्टियाम है उसकी रचना दोहा किया है उमीद है इनके दीबंचरिति को लिखा जा सकता है तो अब यहां हम लोग प्रश्ण में डानेंगे कि इन्होंने जो छपपय लिखा तो दो चपपय है पहला है जिशमे कवीर दास के बारे में लिखा है और दूसरा जो छपपय है यहां आप देखवा रहे हैं इसम तो पहला प्रस discouragじゃあ उन्हेना कि शप्पय को लिखा किसने किसने लिखा नाभा डास ने लिखा और नाभा डास प्रहे चप्पय में कि दニवी कि दकिन के द्षुर डास के दीज़िभ़ किया है lub डॉकल ecology तो पहले चपपए में कवीर के बारे में और दूसरे चपपए में सूर्दास के बारे में चर्चा किया है तो आप लोग अपने पुस्तक को निकालेंगे और पुस्तक में देखेंगे पहला पद पहला चपए लिखा है भागती बिमुक जे धर्म सो सब अधर्म करी गाए भले ही या वाक्य नाभा दास का है लेकिन नाभा दास ने इस वाक्य के माध्यम से इस छप्पय के माध्यम से कवीर दास के बारे में बताया है कि कवीर दास कैसे थे? उनकी विशेस्ता क्या थी? कवीर यूँ ही कवीर नहीं थे ऐसे कवीर का मतलब यह होता है महार पराया हूं मैं हितिहास में कवीर का सामतिकर्थ क्या होता है क्या लिखा बहागती बिमुक्र जे धर्मसो सब अधर्म करी गाए नमादास कहते हैं कवीर दिस के बारे में कि कविर्दास वह यह से लोगों की अलोचना किया है निंदा क्या भर्तना किया है जो भक्ति से भी मुखलो करते हैं कि नाम लेते हैं हम अमुका यह करते हैं हमुका यह करते हैं चिदान्द कहेगा कि हम इंसाबाती हैं काम करेगा हिंसा का कविर्दास ने लिखा कि अभागत कविरदास के वारे में नमालदास लिखते हैं कि कविरदास क्या संख देते कि बहागती कि वūखती जो फिमुख證 इस पर अ Chinese कहें तुनिया की ना Campbell भिका duż व्लीय में तरका काम करने से मले होता है की करें जिसकर परिणाम क्या हो ज्यों कि यद वूरत दान बजन बिन डुक शेदि योग करता है नाया कोज्ञ करता है ना फूजा करता है उससे ले ञांग को नोई है नहीं अब आज तो लोग उनमे पर चड़ता फेड़ लूग वाटसप पर देखता हूं इक्या तरीका है पत्थर की पुझा करो कहा दिखता है हम तो इस लोग उपने बाप के फोटो को भी लदियाता होगा देखता ही नहीं होगा लोग के पिता दी शुरू से किसी की पुझा करते आ रहे हैं और उसका बेटा क्या होता है नहीं तो गवाँ में कहा बात है कि बाप के ना उस्ताग पाता बेटा का ना पर उन दूर गादा से के पिता को पीता करना चोड़ गारंटी क्या है कि तो अपने देखे हो कि वहीं कुमाना पिता है कि फर में क्या है वरोसा है विश्वास है कविड़ा भी लिखते हैं कवीड से बना तुम नहीं नहीं हो सकता है जी कि वह किसी के दावा में लिखे नहीं वह तो हमीं समयन वजवादी कवीते के विड़ा सब्सक्राइब इन्दो और मुसल्मान को जोरने क्या काम किया तो कर लिखा मैं करता है नई करता है नवरत कड़ान कुछ कब नहीं करता है उसे लोग को जोडने का हिंदु तुरक परमान रमैनी सब्दी साखी हमने कहा कवीर के दौरा लिखा गया पुस्ता का नम है बीजक और बीजक के कितने खंद है उम्मिधे परादियां होती नम है शाखी सब्दी रमैनी पढ़ाया हूँ याद होना चाहिए कवीर काते हैं कवीर काते हैं कि हिंदु तुरक परमान रमैनी सब्दी साखी मतलब कवीर दास ने कभी भी हिंदु मुसल्मान परमान में अपनी पुस्तक चाहें रमैनी हो चाहें सब्दी हो चाहें धिनु का मिला जुरू क्या कभी भी इंदूर मुसलमान में बेदभाव करने काम नहीं किया सब को समांद रिष्टिकों से देखा पक्षपात नहीं बचन सब के पक्षपात नहीं किया हमेशा कभी बोले जो सब के रिष्ट कित कभी दास के बारे में बोला हुई तीहास ने कि पद लिखा है कि मुर्ती पुजा का विरूर करते हुए कि पाहन पुजाय तो हरी मिले तो मैं पुजू पहार ताकी सो चाकी भाला जो कुट खाय संसार मैं झाल मंने पंटर को पुजू culpa म्मटा सब करने नहीं मिल्हादेधाच बहर की फैसे कि पलेते हैं कि बढ़ा प्रसें हो गया कि सही मैं मुसलमा शत्य है ने बैटा तुम्हारे वारे मेरे बिभी है मेरे पास जो बना लिया और बरी जोर से अकबर चिलाते हों कि अला बहरे है सांतवन से पुजा करोगे तो इभादत करोगे तल्ला पसंद नहीं होता उन्होंने किसी को नहीं बक्सा इंदू के धर्म के बुराई का भी उन्होंने खंडन किया और मुस्वल्मान धर में जो बुराई थी उस पर भी उन्होंने क्या परहार किया कुछ लुग जाती का पतना का लेकर उंते थे आज तो और जाती बढ़ हो गया है कि बीमारी पढ़ता है ना जरा अपना जात की तीचरों का सबर परहाई में जाती किया है नहीं स्वास्त में और सिच्छा में जाती नहीं जो योग के है उसको चुनना है हमको ना जाती देखो ना धरम देखो अगर अच्छा क्प्र मुसल्मान होगा था हिंदू के हम मर बने जाएंगे सब्सक्राइब कर दिया कि जाती पात पूचाएं नहीं कोई सिकंदर लोधी के सामने कहा था हरी का वाजे सो हरी का वरी तो कविर्दास सब को कुछ ने कुछ लग बेटी ये लिए और कहा देशन मुँऊ हो इसन तमाचा दो गे ना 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 इंसान रहेगा मतलब आदमी फ्री आदमी मिले तो होए दो दो बाता कदाहा से कदाहा मिले तुमारे दो दो लाग तुमारे समने जैसा इंसान आता उसन नहीं बदिया हो ना कि अधरा उखूब वेट देगा इंसान उसका बलियत है नहीं सम्मान कि लागा निसामान दो गे तुछ जागा तुमारा बाता को इसलिए मैंने कहा देशा मुझा तमाचा दो सांध रहेगा सामने वाला अगर उसकी काबलियत सदिक वेट दो गे तो तुमारा बाइलू करन पुण बात ना जाती की वरुद में बोले ना थरम के बारे में कहा न धनसंगरा के बारे में इन्होंने हमेसा वही बोला जो सभी लोगों के कल्यान की बाती हित की बाती आरूट दसा है जगत बे मुक्र देखी नहीं बनी इस चितिक इतना ही बिश्म क्यों नहों लेकिन नहीं किया जुनको मार तो कोई दिकत नहीं जैसे उनको से गंदर लोटी के सामने फिद्ध की अगया हिदयों काता ता कि हिंदू को ग sigui आता है मुसल्मान को अधिया तो महराज इसको शजादी थी शुबंखवान की परिशन किया तुम्हाना धर्म क्या जाति है उस्छिद ड्रूब लुदी के संवने हमने का थी जाति पात में नहीं कोई हरी का बज़े फ तो कविर्दास कभी मुदेखी बात नहीं वो लगके चाहे उनके उपर तलवाड़े भी आदो इसले आंग सांग सुकी ने एक किताब लिखी उसका नाम था freedom from fear जीवन में आगे बरना है तो अपने अप डर से मुक्पी बना पड़ेगा वह इंसान कभी नहीं आगे बढ़ेगा जिसके अंदर के अहुट रहो वर्न कितने हैं चार ब्रह्मंग चद्रिय वैस और शुत्र इस विवस्ता को कभी रजास ने क्या किया कभी नहीं माना तो एक बात याद रखेंगे अगर पुझेगा पुझेगा क्या पूछा गया है कई बार कि भागाती बिमूख जो भार्मसो सब अधर्म करिगाये अदाउट डाउट दे दे क्या लिक देगा बहाव स्पश्ञक करे अर्था स्पश्ञक करे तह क्या लिक होगे लिखेंगे कि या पद हमारे हिंदी साहित के पाठे पुस्तक के दिगंत भागदू के छपपय सिर्षा का पाठ से लिया गया है जिसके लेखा का और नाभादास इस पद में कवीर दास के बिशेश्ताओं का वर्नन करते हुए काते हैं कि कवीर दास ने के वैसे भ्यक्ति की भर्थना की है अलोजना की है जो भक्ति भी मुख्र है क्योंकि किया है और योग यग बरत दान भजन के महत्वका जब्चा किया है कवीर दास ने कभी हुई इंदू और मुसलमान में भेदभाव नहीं किया और कभी किसी कपक्च की बात नहीं बोला हमेसा वही बात बोला जो सब के हित की हो कि स्थितिक ऐसी भी भी समनना हो कभी दरस कभी मुहु देखी बात नहीं बोला और रणासरत Adam मेवस्ता को और डर्सन चो दर्दरकुरी क्या किया नहीं लेकिन लिखे तो नावादाजी है ना किस किताब से भक्तमाल से किस किताब से रुपीज का राच हपच से एकड़े दोसरे बुलागे चक्ति चोज अनुपरास वर्न अस्थिति अतिवहारी बचन प्रीति निर्वही अर्थ अदभुत तुकदहारी प्रती बिम्मित दिवी द्रिष्टी हिर्दय हरी लीला महासी जान्म कर्म रूप शवही रसना परकासी विमल बुधी हो तासु की जोया गुन शर्व ननी धरे महा कवी सुर्दास जन्म से अन्धर थे उनके भी सिस्तां के बारे में उनके गुनों के बारे में जगर किया है नवा दास कि उक्ति चौज अनुपरास वर्न अस्तिती अति भारे हर दृष्टिकोंज से सूर दास हर सूर दास हर रिष्टिकोंज से उस समय की कभियों पर या बढ़्तमान कभियों बहुत आती बारी थी उनका वैक्तितु उनका प्रसुञाल्टी उनकी मिजार धारा सबधेस्ट साथ हो जैदा क्या थैसरे के अियुद्ध afterwards अब उन्हें बछन से मैंने बात से दो ने हैं वर तुक न क ethical अरी गवां कि हो वारे में जो भी गोका इह लिखे घैपर कि करिदे के बारे नहीं वी उले इन्होंने अपने कविताओं में भगवान कृष्ण के जन्म उनके कर्म उनके लिलाओं का मन जन्म से लेकर अपने धामत के यात्रा का पराई सुन्दर तरीके से चितरन किया है वड़न किया है बिमल बुधी हो तासुकी जोया गुन स्रवननी धरे सुर्दास के कविता का अर्थ लगाने वाला बैक्ति कोई समान नहीं होगा जिसका बुधी भी सालों वही लगा सकता है नहीं बिमल बुधी हो तासुकी जोया गुन स्रवननी धरे सुर्दास के कविता के अर्थ सुर्दास के द्वरा लगाएगा सब्द का भाव वही लगा सकता है जिसका बुधी क्या हो तुछ बुधी वाले उनके बात को कभी समाझ है नहीं सकता है तो सूर्दास की महत्तुर के बारे में, सूर्दास की विश्यस्ताओं के बारे में, चापाय में नाहा दास ने जगरी किया इसमें कितने पर हमने बताया? यहां कुछ बस्तुनिश्ट परशन बनेगा, जैसे इसे परशन बनेगा कि कवीर्दास ने किस व्यक्ति के अलोचना किया है? तो भक्ती बिमुक्त व्यक्ति के अलोचना किया है कवीर्दास किस के अलोचना किया है? भक्ती बिमुक्त व्यक्ति के अलोचना किया है और कौन भक्ती अधर्म का सारा काम कर लेता है? जो धर्म के मारक पर नहीं दोलता है, जो फक्तिक मारक पर नहीं दोलता है, और कवीर दास ने, किसकी प्रसम सा किया है। गलते सही और मुह देखी बात कौन नहीं करते थे इसमें बनेगा किस अभी कवियों पर भारी कौन है कौन कवी है जो आखों से अंदे थे और सूर्दास के कविता करने कोन लगा सकता है जिसकी बुद्धी विशाल हो और सूर्दास की कविता को सुनकार कभी क्या नहीं करेगा कि अधिक लिए यहां से कुछ बस्वनिष्ट पर आए तो वी के बारे में असान प्रस्न हो गया कि नाभादास का जर्म किदर हुआ था तक्षि भारत में नाभादास कि संगदाय से दूरे थे दलित वर्ग से दूरे हुए थे नाभादास कहा प्रवास किये अधिक लिए निवास बिर्दावन दिख्जागरू इनके राध्यदेव राम इनके समकालीन कवी कह थे वोस्तामे तुलसी दास किस भासा के कवी थे भावधी भासा के और किरिकिन पुस्तरकों कि रचना किया भक्तमाल और अव्श्टेयाम तो अव्श्टेयाम कि सैली में है वहाद अपाई सैली में भक्तमाल कि इसमें लिखा गया है जंपाई में जंपाई कहते किसे हैं पच्वाह जंदू वाले बद को जंपाई कहते हैं भक्तमाल में कितने जंपाई हैं 200 और भक्तमाल में कितने भक्तों के जरी दिका बड़न ह तो यह आपका कविता रहा